तो फ्रेंड्स, मुझे पूरा यकीन है कि इस dessert की रेसिपी को देखने के बाद आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल चीज़ों से, बहुत ही सिंपल तरीके से बनी हुई है। तो हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से और खुशहाल होंगे। तो आइए बनाते हैं ये खूबसूरत सा दिखने वाला dessert जिसका नाम मैंने रखा है Ruske chaman। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो आइए बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे और चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन में हम लेंगे आधा कप जितनी चीनी और जितनी हमने चीनी ली है उतना ही हम पानी भी डालेंगे। तो आधा कप जितना पानी डालेंगे इसमें और इसकी चाशनी तो एक तार वाली चाशनी जैसी नहीं बनानी है, बस चीनी को जो है शहद की तरह गाढ़ी होने तक पकाएंगे। तो देखिए चीनी जो है अब अच्छी तरह पकने लगी है। इसे में थोड़ा सा येलो वाला फूड कलर डालेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे। बस दो मिनट और पकाएंगे। ये देखिए चाशनी कितनी गाढ़ी होने लगी है। तो ये देखिए पकते पकते ये अब गाढ़ी हो चुकी है। अब ठंडी होने के बाद ये और भी शहद की तरह गाढ़ी हो जाएगी। बस इतनी ही हमें इसे पकाना है चीनी को। तो अब गैस की फ्लेम बंद कर लेते हैं। और यहाँ देखिए दूध गर्म होने रखते हैं। दूध मैंने लिया है 700 ml, यानी कि पौना लीटर जितना मैंने दूध लिया है। अब जब तक दूध गर्म होता है चलिए हम कॉर्नफ्लोर और custard powder का घोल बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप में थोड़ा सा दूध लिया है, आधा कप जितना ठंडा, और इसमें डालते हैं दो चम्मच जितना custard powder. यहाँ मैंने वेनिला फ्लेवर वाला custard powder लिया है। तो इसी के साथ कॉर्नफ्लोर भी डालेंगे। कॉर्नफ्लोर भी मैंने दो चम्मच जितना ही लिया है। अब इन दोनों को दूध के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह इसे मिक्स भी कर लिया है। इसे अब साइड में रख लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल पर और भी कई तरीकों के dessert मैंने बनाए हैं, उन्हें भी आप एक बार ज़रूर देख लें। तो यहाँ देखिए दूध भी अब गर्म होने लगा है, तो गैस की फ्लेम हम स्लो कर लेते हैं और इसमें डालते हैं दो टेबलस्पून जितनी चीनी। चीनी हम थोड़ी सी कम ही डालेंगे क्योंकि हम चाशनी भी डाल रहे हैं, इसलिए। तो चीनी डाल लेने के बाद इसे भी अच्छी तरह दूध में मिक्स कर लेते हैं। तो चम्मच से अच्छी तरह मिक्स करेंगे चीनी को। तो देखिए दो तीन मिनट बाद चीनी भी जो है अच्छी तरह इसमें मिक्स हो चुकी। अब जो हमने custard powder और कॉर्नफ्लोर का घोल बनाकर रखा था उसे भी इसमें धीरे धीरे करके ऐड करेंगे। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते हुए हम चम्मच से मिक्स करेंगे, क्योंकि एकदम से डालने से जो है इसमें गांठें बन सकते हैं। तो गैस की फ्लेम इस वक्त बिल्कुल स्लो ही रखें।
अब इसे डाल लेने के बाद जो है चम्मच को कंटिन्यूसली हम हिलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। तो देखिए, जैसे ही हमने कस्टर्ड पाउडर और कॉर्नफ्लोर के घोल को इसमें मिक्स किया, ये दूध कितना गाढ़ा होने लगा है। तो इसे थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए एक चम्मच जितना मैं इसमें Butter डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर Butter का इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। तो इसे आप चम्मच से हिलाते हुए पकने देते हैं, जब तक कि कॉर्नफ्लोर और कस्टर्ड का कच्चापन ना जाए।
इसमें मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्लेवर देने के लिए एक चम्मच Kevda essence डाल रही हूँ।
आप इसमें रोज़ Water या फिर वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं, या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें। बस तीन से चार मिनट और पकाएँगे। और देखिए जैसे जैसे ये पक रहा है और भी गाढ़ा हो रहा है, ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो बस अब गैस की फ्लेम जो है बंद कर लेते हैं, ये गाढ़ा हो चुका है। तो यहाँ मैंने इस साइज़ का एक ट्रे लिया है। ये मैंने लिए हैं सोलह पीसेस Rusk biscuit के, जो चाय के साथ हम Rusk biscuit खाते हैं, ये वही हैं। तो ट्रे में अच्छे से इन्हें असेंबल कर लेते हैं। तो देखिए चाशनी भी ठंडी होने के बाद शहद की तरह गाढ़ी हो चुकी है। अब इसके ऊपर से जो है चाशनी की एक लेयर डाल लेते हैं। और इसके बाद हम इसके ऊपर से ये गुनगुना कस्टर्ड डालेंगे। कस्टर्ड मैंने बिल्कुल ठंडा नहीं किया है। अगर इसके ऊपर से एकदम ठंडा करके कस्टर्ड डालेंगे तो रस्क को जो है भीगने में टाइम लगेगा, इसलिए इसे थोड़ा सा गुनगुना ही रहने तक डाल लेंगे। तो कस्टर्ड की लेयर एक बार डाल लेने के बाद इसके ऊपर से फिर से हम रस्क की लेयर लगाएँगे। देखिए इस तरह। तो देखिए रस्क भी मैंने इसमें लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर से जो बची हुई चाशनी है इसे भी थोड़ी डाल लेते हैं और फिर से ऊपर से कस्टर्ड डालेंगे। तो बची हुई चाशनी को सबसे ऊपर हम पूरी डाल लेंगे। मैंने यहाँ चाशनी में येलो फ़ूड कलर डाला है, तो आप जो चाहें आप डाल सकते हैं इसमें। तो बिना ज़्यादा मेहनत किए हुए अगर ख़ास dessert आप कुछ बनाना चाहते हैं मेहमानों के लिए तो इसे आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए, आपकी बहुत तारीफ़ होगी। तो ऊपर से मैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसके ऊपर से डाल लीजिएगा। तो देखिए अच्छे से मैंने काजू को इसमें डाल लिया है। इसके बाद इसे और भी खूबसूरत बनाने के लिए ऊपर से मैं सुनहरे कलर का ये वरक लगा रही हूँ, जो मिठाइयों के ऊपर भी आता है, ये वही है। तो इसे सर्व करने से पहले एक या डेढ़ घंटे के लिए ज़रूर फ्रिज में रखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये ठंडा ठंडा खाने में मज़ा आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये dessert अब बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे भी आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए और रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.